स्टूडेंट्स, मैं ऋषि गुर्जर आपका वेलकम करता हूं। और देखिए यार, जो कृषि पर्यवेक्षक भर्ती है 2018 वाली, उससे संबंधित ये मैटर है और अपन इसको 2021 के लेवल से भी समझेंगे कि क्या 2021 में भी ऐसा हो सकता है, पेपर बिक सकता है। कोई स्टूडेंट आपसे बोल रहा हो, कोई आपका जानकार बोल रहा हो कि पेपर आप ले लो इतने लाख में, तो क्या पेपर बिकते हैं, क्या उसका प्रोसेस होता है और हम क्या करें यदि हमसे कोई बोले तो, और हम क्या बिना पेपर के भी क्या एक्चुअल में हम स्टडी करके क्या सिलेक्शन नहीं ले सकते, वो सारा कुछ प्रोसेस अपन इसमें समझेंगे। जो ये पेपर से संबंधित आपका मैटर है कि क्या हम पढ़ के कैसे सिलेक्शन ले। देखिए सबसे पहले ये मैटर देखते हैं। कृषि पर्यवेक्षक भर्ती में चयन के लिए चयन बोर्ड के पूर्व चेयरमैन के नाम पर 20 लाख रुपए लिए। दोस्तों ये 2018 वाली जो agriculturesupervisor की भर्ती थी उसका मैटर है। अब देखिए दोस्तों मैटर क्या है। दोस्तों हुआ ये कि देखिए इसमें ऐसा लिखा हुआ है कि बी एल जाटावत जी थे जो पूर्व चेयरमैन थे, अध्यक्ष थे, उनके कोई करीबी थे महेंद्र ओझा। कौन था दोस्तों? महेंद्र ओझा था उनके करीबी। तो उन्होंने क्या किया दोस्तों कि पाँच से छः स्टूडेंट थे, देखिए ये नाम लिखा हुआ है दीपक देव देवारपाल, ये कुछ नाम लिखे हुए हैं, पाँच से छः स्टूडेंट। उनसे दोस्तों बात कर लिए कि हम आपको कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन करा देंगे, पेपर दे देंगे, ऐसा कुछ मैटर था। और दोस्तों फिर उनसे कुछ पैसे ले लिए। देखिए उनसे बात कर ली कि इतने लाख में आपका सिलेक्शन करा देंगे और उनसे दोस्तों अलग अलग समय में 20 लाख रुपए उनसे ले लिए एडवांस पहले ही। अब दोस्तों हुआ ये कि उनसे पैसे भी ले लिए और उनका सिलेक्शन भी नहीं हुआ। अब देखिए दोस्तों उसके बाद क्या हुआ, एग्जाम हो गया और उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, कोई कोचिंग संचालक है रामवीर डांगुर, उन्होंने दोस्तों ये मामला दर्ज कराया है अब कि उनका सिलेक्शन नहीं हुआ और उनसे ऐसे बीस लाख रुपए ले लिए अलग अलग टाइम पे। अब दोस्तों जो पैसे लिए थे महेंद्र ओझा जी है, उन्होंने दोस्तों इसमें लिखा हुआ है कि उसने क्या किया दोस्तों, बोर्ड के जो चेयरमैन है उनसे इनकी बात भी कराई, इन स्टूडेंट्स की, इन, इन स्टूडेंट्स की उनके सामने ही बात करी चेयरमैन साहब से कि इनका ऐसे सिलेक्शन करवाना है और उनसे पैसे ले लिए। अब दोस्तों पैसे लेने के बाद भी उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। अब दोस्तों इसमें बी एल जाटव जी का कहना है कि ऐसा कोई हुआ नहीं है, मेरा कोई जानकार नहीं है, महेंद्र ओझा ने यदि पैसा लिया है तो मैं उसको नहीं जानता हूँ, जबकि इसमें ऐसा लिखा हुआ है कि वो जाटव जी के करीबी थे। अब आगे क्या होगा दोस्तों, बी एल जाटव जी भी मांग कर रहे हैं कि इसकी जांच होनी चाहिए निष्पक्ष। अब देखिए आगे क्या मैटर होता है दोस्तों, क्या यह रियल में हुआ है या कोई और ही उनसे पैसे ले लिया, ये तो बाद में पता चलेगा। लेकिन अब अपन समझते हैं कि क्या 2021 में भी ऐसी पॉसिबिलिटी है, क्या पेपर बिक सकते हैं, आउट हो सकते हैं, ये पूरा अपन समझेंगे। तो देखिए यार सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि देखिए आपसे यदि कोई आपका जानकार कोई भी ऐसे बोले, आपका जानकार हो या कोई और आपसे बिल्कुल जानता हो कोई भी, कि यार ऐसे इतने लाख रुपए में पेपर मिल रहा है, ले रहे हो क्या, तो देखिए आपको मैं बताना चाहूँगा ऐसी बातों में बिल्कुल भी ना आए, ऐसे बहकावों में बिल्कुल भी नहीं आए। देखिए दोस्तों ये इसका रियल उदाहरण है, आप देख सकते हैं कि देखिए उनके 20 लाख रुपए भी गए और उनका सिलेक्शन भी नहीं हुआ। तो यार इसी तरह देखिए आए दिन आपको इतनी खबरें मिल जाएगी, आए दिन अखबार में आती है, एक दो खबरें ऐसी आती रहती है कि इतने पैसे दिए और उसके बाद उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो यार ये बिल्कुल होता रहता है ऐसा। तो देखिए आप है ऐसे झांसे में बिल्कुल नहीं आए, नहीं तो आपसे भी ऐसी ठगी हो सकती है, आपके पैसे भी चले जाएंगे और आपकी जॉब भी नहीं लगेंगी। और हो सकता है दोस्तों आपने पैसे दे दिए हो और आपकी जॉब लग जाए, आपको पेपर मिल जाए, लेकिन हो सकता है दोस्तों बाद में आपका करियर खराब हो जाए। देखिए यार जो गलत काम होता है उसका गलत ही परिणाम होता है। तो देखिए यदि आपने मान लो एक बार इसकी संभावना की बात करते हैं, मान लो किसी स्टूडेंट ने पैसे दे दिए, उसका सिलेक्शन हो गया, लेकिन दोस्तों होता क्या है कि जैसे उसका सिलेक्शन हो गया, उसको ज्वाइनिंग भी मिल गई, लेकिन दो चार साल बाद जो पेपर देने वाले थे, सिलेक्शन कराने वाले यदि पकड़े जाते हैं ना दोस्तों, तो वो पूरा उनका चिट्ठा खुल जाएगा, पूरे उनकी पोल खुल जाएगी और तभी उसका करियर है पूरा खत्म है। वो पैसे दे के जो लगा है उसका पूरा करियर उसी टाइम चौपट हो जाएगा जब वो पकड़ा जाएगा। कौन जो सिलेक्शन करवाया है वो पकड़ा जाएगा। दोस्तों होता यह है क्या दोस्तों, जो सिलेक्शन करवाते हैं उनको यार लालच आ जाता है, उनको लालच आ जाता है, वो लालची बन जाते हैं। तो दोस्तों ये ऐसा तो है नहीं कि वो इसी भर्ती में करेंगे, वो फिर आगे भी और करेंगे, बड़े लेवल पे करते जाएंगे और दोस्तों एक दिन पकड़े जरूर जाएंगे और पकड़े जाते आपका करियर खत्म। तो यार देखिए बिल्कुल भी दोस्तों इनके झांसे में मत आना, कोई भी बोले कि इतने लाख में आपका सिलेक्शन करा रहा हूँ, ऐसे वो करा रहा हूँ, बिल्कुल भी मत आना। आप यदि झांसे में आ गए इतने आपके पैसे भी चले जाएंगे और आपका सिलेक्शन भी नहीं होगा। और देखिए यदि आपके पास यार इतने ही पैसे हैं, पाँच से छः लाख रुपए यदि उनको देने के लिए है सिलेक्शन के लिए, तो यार उन पाँच से छः लाख को आप कुछ और ही कर लेना। आप कोशिश तो करो यार, सिलेबस पूरा करो, पढ़ो अच्छे से, ऐसे ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा यार। पैसे देने की क्या जरूरत है, ऐसे ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों। एक्चुअल में पढ़ के इतना बड़ा कोई सिलेबस नहीं है और इतना टफ कोई पेपर नहीं है, ईजी पेपर आता है, छोटा ही सिलेबस है, आप आराम से सिलेक्शन ले लेंगे। तो देखिए ऐसे झांसों में बिल्कुल भी मत आना। दूसरी ओर से बात करते हैं कि क्या सच में कितनी पोस्ट बिक सकती है, क्या संभावना है। देखिए पहली बात तो यार जो कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष है या कोई और जो है दोस्तों कर्मचारी चयन बोर्ड में जो कार्यरत है या कोई और है जो देखिए गवर्नमेंट सर्वेंट है, तो दोस्तों वो ऐसा क्यों करेगा यार। पहले ही देखिए उसकी गवर्नमेंट जॉब है तो देखिए वो इतना रिस्क क्यों लेगा कि उसका करियर खत्म हो जाए। फिर भी यदि कोई ले लेता है तो दोस्तों वो उसका करियर के ऊपर दोस्तों वो खुद सोचिए उसका करियर यार क्या है, तो दोस्तों वो ऐसे रिस्क पहली बात तो नहीं लेगा। अब बात करते हैं कि देखिए दो हज़ार इक्कीस वाली वैकेंसी है उसमें कितनी पोस्ट है। दोस्तों दो हज़ार इक्कीस वाली जो वैकेंसी है बाईस चौवन अभी तक इसमें टोटल पोस्ट है और इसकी विज्ञप्ति आ गई है। अब बात करते हैं कि मान लो मैं तो कहता हूं कि संभावना ऐसी बिल्कुल भी नहीं है कि पोस्ट बिकेगी या पेपर आउट होगा, लेकिन एक तरफ से मान लेते हैं कुछ स्टूडेंट्स का ऐसा मानना है कि नहीं कोई सी वैकेंसी हो ऐसा होता ही होता है, पोस्ट बिकती बिकती है। तो कितनी पोस्ट बिकती है अपन मान लेते हैं दो सौ चौवन पोस्ट को निकाल देते हैं कि दो सौ चौवन पोस्ट है बिक जाती है, या उन पर देखिए इस तरह से सिलेक्शन हो जाता है पैसे देके। अब कितनी पोस्ट कितनी पोस्ट बच गई दोस्तों, दो सौ चौवन को अपन निकाल देते हैं, दो हज़ार पोस्ट बच गई। तो क्या दो हज़ार में अपन पढ़ के सिलेक्शन नहीं ले सकते क्या? दो हज़ार काफ़ी पोस्ट है यार। कुछ अपवाद स्वरूप होता है दोस्तों, यदि पोस्ट बिकती भी है या कुछ पेपर आउट होता है तो देखिए अपवाद स्वरूप ये तो है नहीं कि पूरी की पूरी पोस्ट बाईस सौ चौवन ही पोस्ट वो बेच देंगे, ऐसा तो बिल्कुल कर ही नहीं सकते। कितनी कर सकते हैं, सौ दो सौ, मान ले दो सौ चौवन ने अपन को निकाल दिया कि दो सौ चौवन गई, अब दो हज़ार बची, तो यार दो हज़ार में आप पढ़ के सिलेक्शन नहीं ले सकते क्या? और दोस्तों जो पेपर बेचने वाले हैं या सिलेक्शन वाले हैं वो कितने पेपर कितने क्वेश्चन बता सकते हैं आपको, अस्सी पिचासी क्वेश्चन। वो दोस्तों आपको ये नहीं है कि पूरा ही क्वेश्चन बता देंगे, यदि पूरा ही आपको पेपर बता दिए तो यार वो खुद जांच के घेरे में आ जाएंगे, तो पूरे क्वेश्चन नहीं बताते आपको, वो इतने ही बताएंगे अस्सी पिचासी क्वेश्चन, जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए। अब अस्सी पिचासी क्वेश्चन क्या आप पढ़ के सही नहीं कर सकते क्या? आप सिलेबस पूरा कर लेते हो, अच्छे से मेहनत करते हो तो यार उसी में आप आराम से अस्सी पिचासी क्वेश्चन सही कर लोगे। फिर क्यों पाँच से छः लाख रुपए वैसे ही बर्बाद कर रहे हो जिसमें इतनी रिस्क है कि आपका करियर खत्म हो सकता है, आपकी पूरी रेपुटेशन डाउन हो सकती है। तो फिर क्यों हम इतना रिस्क ले, क्या पढ़ के हम सिलेक्शन नहीं ले सकते क्या? तो यार देखिए ऐसी चीज़ों में बिल्कुल भी मत फंसिएगा, अन्यथा आपका करियर है खत्म हो जाएगा। देखिए तो मैं तो यार इतना ही कहूँगा कि देखिए बिल्कुल ऐसे झांसे में मत आना। आए दिन दोस्तों खूब ये खबरें चलती रहती है, आपको पता भी होगा और कई आपने देखे भी होंगे कि इतने लाख रुपए दे दिए और सिलेक्शन भी नहीं हुआ। तो बिल्कुल झांसे में मत आना, गलत का परिणाम गलत ही होता है। तो देखिए एक्चुअल में आप स्टडी करो यार, देखिए पढ़ के आप सिलेक्शन ले सकते हैं। देखिए मैंने अभी आपको बताया कि पेपर यदि बिकता भी है तो कितनी पोस्ट, वो बिकने वाली पोस्ट आप पहले ही निकाल दो ना कि बाईस सौ चौवन में से ऐसे माइंड में बैठा लो कि चलो ढाई सौ पोस्ट गई, बिकने वाली पोस्ट गई, ढाई सौ पोस्ट को मैं मान लेता हूँ कि ये बिक जाएगी, लेकिन दो हज़ार पोस्ट कम नहीं है यार, दो हज़ार पोस्ट खूब है। दो हज़ार पोस्ट में आप पढ़ के और आराम से सिलेक्शन ले लोगे, आराम से दोस्तों आप कृषि पर्यवेक्षक बन जाओगे। तो यार बस इस मेरा मतलब मेरा उद्देश्य यही था कि यार जो ये नेगेटिविटी है, ऐसी जो खबरें चलती है उनके झांसे में मत आना। ऐसा कोई मेरा उद्देश्य नहीं है कि आपको ये बता रहा हूँ कि आप पेपर खरीदना ऐसा करना, बिल्कुल भी दोस्तों ऐसी चीज़ें मत करना पेपर खरीदने वाले के चक्कर में दोस्तों, अन्यथा आपके पैसे जाएंगे, आपका करियर खराब हो जाएगा। तो दोस्तों आपसे यही कहूँगा कि यार एक्चुअल में आप स्टडी करके यदि आप सलेक्शन लोगे और फिर जाओगे तो यार आपको वहाँ पे जॉब में भी इंजॉय मिलेगा और आपको काफ़ी कुछ अच्छा मिलेगा। और यदि आप डायरेक्ट पैसे देके और सिलेक्शन ले भी लेते हो तो यार कुछ मतलब नहीं है, कुछ मतलब नहीं है आपको। आप किससे क्या बोलोगे, सबको पता चल जाता है यार कि ये पैसे देके सिलेक्शन लिया है। थोड़े दिनों बाद भी पता चल जाता है कि इसने पैसे देके सिलेक्शन लिया है। क्या बोलोगे अपने पीछे वालों से कि मैंने क्या पैसे देके सिलेक्शन लिया है? अपने दम पे लो ना यार, अपने टैलेंट पे लो, स्टडी करके लो, मेहनत करके लो यार। मेहनत से क्यों घबराते हो? जो देखिए अभी मेहनत नहीं कर रहा, जो ये तैयारी में मेहनत नहीं कर रहा, प्रिपरेशन में मेहनत नहीं कर रहा, तो वो आगे जाके क्या मेहनत करेगा, क्या उसका करियर होगा, क्या उसका फ्यूचर होगा। तो यार अभी मेहनत कर लो ना, मेहनत करके ही सिलेक्शन लो, उसके बाद दोस्तों आपको अलग ही कुछ मिलेगा, अलग ही आपको बेनिफिट मिलेगा और आपके पैसे भी नहीं जाएंगे। पाँच से छः लाख रुपए आप किसी को दे देते हो, मैं मिनिमम बता रहा हूँ दोस्तों, ये पाँच से छः लाख रुपए दे देते हो तो यार यदि किसी से गरीब हो ब्याज में लेके देते हो तो यार उनका ब्याज कितना हो जाता है, पाँच से छः लाख का आप ब्याज जोड़ना। तो यार देखिए ऐसी चीज़ों में बिल्कुल मत फंसना, एक्चुअल में स्टडी करो। यदि आप एक्चुअल में स्टडी करोगे तो यार आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। यदि एक्चुअल में स्टडी करके देखिए इतना बड़ा सिलेबस नहीं है, आप आराम से कवर कर लोगे यदि आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा है तो। तो देखिए जो स्टूडेंट ऐसे सोच रहे थे कि यार मैं पेपर खरीद लूंगा, मेरे वो जानकार है, मेरे वो है, ऐसी चीज़ों से बिल्कुल बाहर निकल जाओ और एक्चुअल में स्टडी करो, तभी दोस्तों आप है बेनिफिट में रहोगे और अच्छा आपको रहेगा। मेरा तो दोस्तों ये छोटा सा मकसद था आपको बताने का, बाकी आपको जो समझ में आए उचित लगे आप वो अपने हिसाब से डिसीजन लेना। लेकिन यार यदि कुछ आपको गलत लगा हो तो माइंड से निकाल देना, यदि कुछ समझ में आया हो तो उसको माइंड में बैठा लेना और दोस्तों अच्छा डिसीजन लेना यार। लेकिन दोस्त यही कहूँगा यार लास्ट में कि देखिए ऐसी चीज़ों में बिल्कुल मत फंसना, पेपर वेपर वाले में जो आए दिन ठगी होती रहती है, बस अच्छे से स्टडी करो। इतना ही दोस्तों आज की वीडियो में। जय हिंद जय भारत, मिलते हैं फिर किसी और अपडेट के साथ। आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मैं यदि आपको कुछ पूछना हो तो RISHI AGRO के नाम से हमारी आईडी है। जय हिंद जय भारत।